ओम शांति, आप सबको स्वागत है। आज हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तेरह सितंबर की ईश्वर वरदान की, जहाँ परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम एक ऐसे गुण को अपनाएँ ताकि हम अपना ही भला करें। वो भला क्या होगा? हमारे मन में शांति होगी, हमारे मन के अंदर खुशियाँ होंगी और हम चाहे जैसी भी सिचुएशंस हो आसपास, वो सिचुएशंस में रहते हुए हम खुश और सुखी रह पाएंगे और शांति में रह पाएंगे, मतलब कि मन के अंदर शांति होगी। तो देखें आज के वरदान में परमात्मा कहते क्या हैं। टाइटल में कहते हैं परमात्मा पवित्रता के फाउंडेशन को मजबूत कर अतीन्द्रिय सुख का अनुभव करने वाले संपूर्ण और संपन्न भव। पवित्रता के फाउंडेशन को मजबूत कर, मतलब कि अगर आपको happiness चाहिए, अगर आपको शांति चाहिए, खुशी चाहिए और शांति चाहिए, तो सबसे पहला फाउंडेशन है purity. अब purity बहुत सारे लोग सोचते हैं कि शरीर की purity, नहा धो के अच्छा साफ रहना चाहिए, और खान पान की purity को सोच सकते हैं। कुछ लोग इधर तक चले जाते हैं, हाँ, ब्रह्मचार्य की purity, सेलिबेसी की purity, लेकिन यहाँ पर जो बात हो रही है वो आपकी सूक्ष्म बात हो रही है, फिजिकल बात नहीं हो रही है। फिजिकल बातें भी हैं इंपॉर्टेंट, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट है माइंड की purity. तो देखें परमात्मा कहते क्या है, ब्राह्मण जीवन का फाउंडेशन पवित्रता है। ब्राह्मण मतलब क्या हुआ, जो ब्रह्मा की औलाद हुई। ब्रह्मा की औलाद कौन सी, फिजिकल पेट से पैदा तो नहीं हो सकती। तो ब्रह्मा की औलाद मतलब कि जैसे कहते हैं ना, father of mathematics, father of spirituality, father of philosophy. तो फादर हो गया मतलब ये नहीं कि सबको पैदा कर दिया उन्होंने। तो इसी तरीके से Brahma is the father of knowledge. So मतलब कि स्पिरिचुअल फादर हो गए हमारे वो, जो कि हमें ज्ञान देते हैं। तो ब्राह्मण जीवन का फाउंडेशन पवित्रता है, और ब्रह्मा को हम एडम भी कहते हैं। तो आप भी क्या हो गए, आप भी एडम के बच्चे हो गए, बट पेट वाले बच्चे नहीं, स्पिरिचुअल बच्चे। ये फाउंडेशन मजबूत है तो संपूर्ण सुख शांति की अनुभूति होती है। और ब्रह्मा जो है या एडम है, एडम को क्रिएट किया था गॉड ने in his own light, in his own eyes. तो जैसे गॉड वैसे Brahma, that means pure and pure. So purity की वजह से Adam was in Garden of Eden, और इम्प्योरिटी की वजह से गार्डन ऑफ ईडन से बाहर निकले और हेल में पहुंचे, नर्क में पहुंचे, इम्प्योरिटी की वजह से। वो एप्पल जो है ना, वो इम्प्योरिटी वाला एप्पल है, खाने वाला एप्पल नहीं था वो। तो परमात्मा कहते हैं कि ये फाउंडेशन मजबूत है तो संपूर्ण सुख शांति की अनुभूति होती है। यदि अतीन्द्रिय सुख व स्वीट साइलेंस का अनुभव कम है, अतीन्द्रिय सुख मतलब ये इंद्रियों का सुख नहीं, खान पान से, मीठी मीठी चीज़ें खाने से, देखने से, पहनने से नहीं, ये सुख की बात नहीं होती है। ये बात हो रही है इन इंद्रियों के सुख को छोड़ करके ऐसा सुख जो कि आपको MEDITATION से और गॉड से कनेक्ट होने में मिलता है। तो परमात्मा कहते हैं कि ये व्रत धारण करना कम बात नहीं है। कौन सा वाला? purity का। बाप दादा पवित्रता के व्रत को पालन करने वाली आत्माओं को, बाप दादा पवित्रता के व्रत को पालन करने वाली आत्माओं को दिल से दुआएं सहित मुबारक देते हैं।
मुबारक क्यों मिलती है? दिल से परमात्मा तो देते हैं हमें दुआएं कि भैया तुमने purity अपनाई है, बहुत अच्छा, वेरी गुड, दिल से दुआएं देते हैं, लेकिन फ़ायदा हमें होता है, हम किसी और के लिए नहीं कर रहे हैं, हम अपने लिए कर रहे हैं। इस व्रत में संपूर्ण और संपन्न भव का वरदान कि हम कंप्लीट हो जाएं, purity में हम कंप्लीट हो जाएं और हम उसमें हंड्रेड परसेंट आगे बढ़ जाएं, का वरदान प्राप्त करने के लिए व्यर्थ सोचने। अभी कंडीशंस क्या हैं? purity, अगर आप चाहते हो कि आपके जीवन में शांति और सुख हो, जो कि आपको चीज़ों से नहीं मिल सकता। आप बोलो कि मेरे जीवन में ये सिचुएशंस आ रही हैं, धन की सिचुएशन है, रिलेशनशिप की सिचुएशन है, मेरे जीवन में हेल्थ की सिचुएशन, मैं सुखी कैसे रहूँ? परमात्मा कहते हैं ये सारी चीज़ें जो है ना, ये फिजिकल चीज़ें हैं, इनको छोड़कर भी इंसान सुखी रह सकता है। ये सारी चीज़ें चाहे गलत हो रही हों, बिल्कुल डाउन जा रही हों, लेकिन आप फिर भी सुखी रह सकते हो। बहुत हाई लेवल है ये। लेकिन स्टार्ट करना पड़ेगा purity से। मतलब किसी ने आपके जीवन में दुख ला के दिया हो, चाहे वो फाइनेंशियल दुख हो, रिलेशनशिप का दुख हो, आप उसको कोसते रहो, कोसते रहो, कोसते रहो, ये purity नहीं हुई और आपके जीवन में कभी सुख शांति नहीं आएगा। एज सिंपल एज दैट। या तो कोसते रहो, कोसते रहो, या तो फिर सोल्यूशन ढूंढ लो, मतलब क्रिटिसाइज करते रहो या सोल्यूशन ढूंढ लो। ये इंसान ऐसा है, वो ऐसा है, बॉस ऐसा है, ये लोग ऐसे, मेरे कर्मचारी ऐसे, मेरे काम करने वाले ऐसे, मेरे बिजनेस की वजह से फेल हो रहा है। आप कोसते रहो या तो फिर आगे बढ़ जाओ, आप चेंज कर लो अपने आप को। तो परमात्मा कहते हैं कि संपन्न भव का वरदान प्राप्त करने के लिए व्यर्थ सोचने, देखने, दो लोग लड़ रहे हैं आपस में, दो लोग आपस में एक दूसरे को खींच रहे हैं नीचे, आप उसमें हंस रहे हो, आपको मजा आ रहा है देख करके, ये purity नहीं हुई। व्यर्थ सोचने, व्यर्थ देखने, व्यर्थ बोलने, वो क्या कर रहे थे, अरे पता है तेरे को उसने जाके ऐसे किया, उसने बॉस को ऐसे बोल दिया, अरे तेरे को पता है उसने बिजनेस में ऐसे करती, उसने वो घोटाला कर दिया। प्लीज़ ये चीज़ें कम करो अपनी लाइफ में, ताकि आपके मन के अंदर शांति रहे। आपका मन प्योर रहेगा तो भगवान का घर बनेगा, उनकी प्रकाश आपके मन के अंदर आएगा। अगर आप ये कचरा रखोगे अपने मन के अंदर तो उनका प्रकाश नहीं आएगा, उनकी शांति भी नहीं आने वाली आपको। एज सिंपल एज दैट। तो ये चीज़ हम ब्रह्मा कुमारी में सीखते हैं, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड सत्य, बिकॉज सत्य कड़वा लगता है स्टार्टिंग में, लेकिन उसके बाद में है ना अच्छा अच्छा मीठा लगने लगता है। नेक्स्ट चीज़ परमात्मा कहते हैं सोचने, देखने, बोलने और करने में फुल स्टॉप लगाकर परिवर्तन करो। फुल स्टॉप, मेरे को इम्प्योर सोचना नहीं है, ना देखना है, ना बोलना और ना करना है। ये घड़ी घड़ी याद दिलाएंगे तब जाके सुख शांति रहेगी। आप किसी के बारे में कुछ गलत सोचो जरा, एंड मैं आपको गारंटी देता हूँ, आप गलत बोलो, गलत सोचो, आपके मन का चैन और सुख उस सेकंड आप ही छीनोगे। वो इंसान वैसे का वैसे रह जाएगा, लेकिन आप चेंज हो जाओगे। क्या चेंज हो जाओगे? आपका सुख और चैन आपका छिन जाएगा और वो इंसान हंसता हुआ चला जाएगा, उसको कुछ असर नहीं पड़ेगा, वो निकल जाएगा वो। लेकिन आपका सुख और चैन आपने ही ख़त्म किया है। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी जब आप लेंगे ना, ये जो उंगलियां बोलते हैं ना ऐसे, ये, ये ऊपर नीचे भगवान की वजह से हो रहा है या उस व्यक्ति की वजह से मेरे जीवन में शांति नहीं, ये तीनों चीज़ें मेरी हैं, मेरा मन, मेरी बुद्धि और मेरे संस्कार। अगर मेरा मन कोसता है, मेरी बुद्धि में बस कोसने के निर्णय आते हैं लेने के, और मेरे संस्कार बन गए कोसने के लिए, तो सॉरी, आपके जीवन में सुख शांति नहीं हो सकती। आपको ये चेंज करना पड़ेगा। और वो चेंज करना अगर आपको सीखना है तो ब्रह्मा कुमारी में आइए, आप इंटरनेशनली 150 कंट्रीज में कहीं भी जाके सीख लीजिए, ईजी है बहुत। और इसी के साथ ओम शांति।